ये कहानी जैनिफर नाम के एक बहुती खुबसूरत लड़की की उपर आधारित है जो लड़कों को हर वक्त अपना सब कुछ देने के लिए तैयार रहती है लेकिन इसके बदले में वो उनसे क्या क्या लेती है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज उसके पास उस पागल खाने की नर्स आती है और उसे खाना खाने के लिए पूछने लगती है पर तभी नीडी उस नर्स के पिछवाडे पर एक जोर से लात मारती है और उसको दूर फैक देती है उसी समय वहाँ पर दो सिक्योरिटी गाड आते हैं और नीडी को उठाकर एक जरने की वज़े से पड़ा था जिसका पानी एक बड़े से गड़े में जाता था और उस गड़े का पानी कहा जाता था ये किसी को भी नहीं पता वहाँ पर बहुत सारे सैंटिस उसमें अलग-अलग चीजे डाल कर पता लगाने की कोशिश करते थे कि वो चीजे कहां पर जात जो कि जैनिफर से बिल्कुल ही उल्टी थी लेकिन वो दोनों बेस्ट फ्रेंड थे और अपना जादा तर टाइम साथ ही स्पेंड करते थे नीडी का एक बॉइफेंड भी था जिसका नाम होता है निर्मल निरोध पर नीडी अपने बॉइफेंड से जादा अपना टाइम जै जैनिफर आ जाती है और वो नीडी को उसके साथ एक क्लब में चलने के लिए बोलती है अब ये देखकर निर्मल निरोध सोचता है कि आज रद तो उसे हाथ गाड़ी से ही काम चलाना पड़ेगा फिर कुस देर बाद वो दोनों क्लब आ जाती है जहां पर जैनिफर उस क्ल जब में एक बैंड चलाता है फिज जैनिफर टोनी ककड से बाते करती है और उसे ड्रिंक के लिए पूछती है जिस पर टोनी ककड भी उसे हाँ बोल देता है फिज जैसे ही जैनिफर ड्रिंक्स लेने के लिए जाती है तब ही पीछे से टोनी ककड अपने दोस्तों से भी ध्यान नी देती और वो टोनी ककड का प्रफोमेंस देखने के लिए चली जाती है अब उसकी प्रफोमेंस शुरू होने के कुछ टाइम बादी उस क्लब में आग लग जाती है और चारो तरफ भगदड मत जाती है सभी लोग वहां से बाहर निकलने के लिए भाग रहे होत तब ही वाँ पर टोनी ककड आ जाता है और वो जैनिफर को अपने साथ चलने के लिए बोलता है नीडी उसे जाने के लिए मना कर देती है पर जैनिफर टोनी ककड के साथ जाने के लिए राजी हो जाती है और फिर वो टोनी ककड की वैन में बैट कर वाँ से चली जाती है पर लोग जैनिफर के साथ कुछ करना दें तभी नीडी के दर्वाजे पर कोई नौक करता है और नीडी देखने के लिए नीचे चली जाती है फिर वो जैसे ही दर्वाजा खोलती है तो वो देखती है कि वहाँ पर कोई नहीं होता फिर वो दर्वाजा बंद करके वाँ से जाने ही लगती है कि तब ही उसको नीचे के रूम से किसी की आवाज आने लगती है फिर नीडी उस रूम के अंदर जाती है तो वो देखती है कि वाँ पर जैनिफर खड़ी है और उसके पूरे शरीर पर खून लगा हुआ है इसके बाद जैनिफर नीडी का फिरिच खोलती है और उसमें से कच्चा मास निकाल कर खाने लगती है अब नीडी जैनिफर को देखकर बहुत डर जाती है और उससे बात करने की कोशिश करती है पर जैनिफर वहाँ पर काफी डरावनी आवाजे निकालने लगती है और फिर वो अपने मूँ से कोई काला लिक्विड निकाल कर वहाँ से चली जाती है फिर एगली सुबह कॉलेज में नीडी जैनिफर और कल रात के बारे में सोची रही होती है कि तबी वहाँ पर जैनिफर आ जाती है जो बिलकुल ठीक लग रही थी अब नीडी जैनिफर से कल रात के बार में बात कने लगती है पर तभी वहाँ पर प्रोफेसर चूतर्मल आ जाते हैं और पिछली रात क्लब में मरेवे लोगों के बारे में बात कने लगते हैं वही जैनिफर प्रोफेसर चूतरमल की बाते सुनकर हसने लगती है जो की नीडी को काफी अजीब लग रहा था दूसी तरफ हम इसकूल की फुटबॉल टीम के कैप्टन जुनजुनु को देखते हैं जो की ग्राउंड में अकेला खड़ा होता है जुनजुनु अपने मरे हुए दोस्तों के बारे में सोचकर बहुत दुखी होता है पर तभी उसके पास जैनिफर आती है और उसको बोलती है कि मैं भी बहुत दुखी हूँ प्लीस मेरा दुख दूर करो और ऐसा बोलकर वो जुनजुनु का हाथ अपने संतरों पर रख देत अब इससे जुनजुनु का छोटा जुनजुनु वाइबरेट करने लगता है और फिर वो दोनों घचा घच मचाने के लिए जंगल में चले जाते हैं वहाँ जाते ही वो दोनों चुम्मा चाटी करना शुरू कर देते हैं पर कुछी देर में जंगल के सारे जनवर वहाँ पर आ जाते हैं और उन लोगों को चुम्मा चाटी करते हुए देखने लगते हैं जुनजुनु को ये देखकर काफी अजीब लग रहा था पर तबी वो जैनिफर को देखता है, जिसका मुँ अचानक इसी जानवर की तरह खुल कर बढ़ा हो जाता है, और फिर वो जुन-जुनु को मा डालती है वहीं जुझुनु की चीक सुनकर प्रोफेसर चूतरमल वहाँ पर आता है और वहाँ पर जुझुनु को मरावा देखकर उसकी फटकर 64 हो जाती है इसके बाद वो पुलिस को इन्फॉर्म कर देता है और पुलिस वहाँ पर खुनी का पता लगाने में लग जाती है दूसी तरफ नीडी और जैनिफर फोन पर बात कर रही होती है और नीडी जैनिफर को बताती है कि मैं इस टाउन में हो रही इन घटनाओं से बहुत परिशान हो चुकी हूँ पर वहीं जैनिफर को इन सब बातों से कोई फरक नी पड़ता और वो बाते करते वे एक लाइटर से अपनी जीब को जला देती है पर तबी हम देखते हैं कि उसकी जीब कुछी सेकेंड में वापस नॉर्मल हो जाती है जिसको देखकर हम व्यूवर्स को पता चलता है कि जैनिफर के साथ कुछ तो अजीब हो रहा है अगले दिन कॉलेज में तैमूर नाम का एक स्टूडेंट जैनिफर के पास आता है और उसको साथ में डेट पर चलने के लिए पूछता है वही जैनिफर भी तैमूर को हाँ बोल देती है और उसे आज रात को अपने घर पर बुलाती है और कहती है कि मैं अपना पता तुमको मैसेज कर दूँगी फिर रात को जब तैमूर उस आड्रेस पर पहुँचता है तो वह देखता है कि वो बिल्डिंग पूरी तरह सुनसान है और वहाँ पर बहुत अंधेरा है तभी जैनिफर वहाँ पर आती है और तैमूर के पास आकर उसे किस करने लगती है इसी दोरान तैमूर नोटिस करता है कि जैनिफर की आँखों का कलर चेंज हो रहा है अब ये देखकर तैमूर डर जाता है और वहाँ से भागने की कोशिश करता है पर उसी वक्त जैनिफर तैमूर पर हमला कर देती है और उसे मार कर खा जाती है दूसी तरफ हम नीडी को देखते हैं जो कि अपने बॉइफेंड के साथ पलंग तोड़ रही होती है लेकिन तभी वहाँ पर उसको जैनिफर दिखाई देती है जिसको देखकर वो काफी ज़्यादा डर जाती है और उटकर वहाँ से चली जाती है नीडी कार ड्राइव करके अपने घर जा रही होती है पर तब ही रास्ते में उसे जैनिफर दिखाई देती है जो उसके कार के उपर जम्प करती है अब ये सब देखकर नीडी की भी फटकर 64 हो जाती है और वो घर आकर रोने लगती है इसके बाद वो जैसे ही अपने रूम में जाती है तो वो देखती है कि जैनिफर वही पर है फिर जैनिफर नीडी के पास आती है और उसे रिजाने की कोशिश करने लगती है फिर वो दोनों चुम्मा चाटी करना शुरू कर देते हैं पर नीडी को दो सुरंगों को आपस में रगड़ने में कोई इंटरस्ट नी था, इसलिए वो जैनिफर को आगे का प्रोसेस करने से रोक देती है, वही ये सब देखकर हम व्यूवर्स का भी मूड खराब हो जाता है, क्योंकि में काम तो रूकी गया था, इसके बाद जैनिफर नीडी को उस रात के बारे में बताती है, जिस रात कलब में आग लगी थी, यहाँ पर हमें पता चलता है कि उस राद टोनी ककड जैनिफर को उसी जरने के पास ले कर गया था, और वहाँ पर टोनी ककड और उसका बैंड सकसेस पाने के लिए शैतान को जैनिफर की बली देने वाले थे फिर वहाँ पर टोनी ककड जैनिफर से पूछता है कि क्या तुम सील पैक हो अब जैनिफर काफी डरी वी थी इसलिए वो जूट बोल देती है कि हाँ मैं सील पैक हूँ इसके बाद टोनी ककड जैनिफर के पेट में चाकू मार देता है और उसे उस जरने में फैक देता है अब टोनी ककड ने तो अपना रिच्वल कंप्लीट कर लिया था और अब उसे लग रहा था कि उसका बैंड फेमस हो जाएगा लेकिन उसके प्रोसेस में एक कमी थी और वो था जैनिफर का सील पैक ना होना जिस वज़े से जैनिफर वापस जिन्दा हो जाती है और उसमें इवल पावर सा जाती है अब ये बताते वे जैनिफर अपने हाथ में कट लगाती है जो तुरंत वापस नॉर्मल हो जाता है अब ये सब देखकर नीडी काफी डर जाती है और वो जैनिफर को वाँ से जाने के लिए बोलती है और फिर जैनिफर भी उसके घर की विंडो से कूत कर वाँ से चली जाती है फिर एगले दिन नीडी जैनिफर के साथ जो कुछ हो रहा था उसके बार में पता लगाने लाइब पता चलता है कि अगर जैनिफर को सुन्दर रहना है तो उसे इंसानों को मार कर खाते रहना होगा और जैनिफर को मारने का एक ही तरीका है उसके दिल पर वार करना अब नीडी को ये डर लगने लगता है कि कहीं जैनिफर उसके बॉइफेंड निर्मल निरोध को भी ना मार ड उसी रात इस्कूल में एक डांस पार्टी होती है और सभी लोग उस पार्टी में जाने के लिए तैयार हो रहे होते हैं। और उसके साथ गचा गच करने के लिए उसे लेकर एक सुनसान जगे पर आ जाती है। जैनिफर उन दोनों को ही मारने की कोशिश करती है। फिर लड़ाई के दोरान निर्मल निरोत की वहीं मौत हो जाती है। और जैनिफर वहां से भाग जाती है। अब निर्मल निरोत की मौत से बहुत दुख होता है। फिर कुश देर बाद जैनिफर की मौम वहां पर आती है और वो नीडी को जैनिफर को मारते होए देख लेती है। अब जैनिफर के खून के इलजाम में नीडी को एक मैंटल हॉस्पिटल में भेज दिया जाता है। अब यहां से फिल्म वापिस प्रेजेंट में आती है और हम देखते हैं कि जब लडाई के दौरान जैनिफर ने नीडी के कंधे पर काटा था तबी नीडी के अंदर भी वो सारी शैतानी शक्तियां आ गई थी। और फिर इसी के साथी यह फिल्म यहीं खत्म हो जाती है।